नमस्कार साथियों, डीपफेक का मामला जो है आप सुर्खियों में देख रहे होंगे, चर्चा बना हुआ है। ये डीपफेक क्या है और इसकी पहचान कैसे की जा सकती है और इसको नियंत्रण करने के लिए हम और सरकार जो है किस तरह से कदम उठा सकते हैं, इसके पूरी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। और ये डीपफेक का जो मामला जो है इसमें जो है सबसे बड़ा हाथ जानते हैं किसका है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है। आप इससे परिचित नहीं भी होंगे, आपको मैं बता दूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है हमको और आपको पूरी तरह से सेवेंटी परसेंट अपने गिरफ्त में ले चुका है। आप इस बात से भी अनुमान लगा सकते हैं कि आप कोई भी प्लेटफॉर्म का यूज करते हो, चाहे इंटरनेट के माध्यम से हो, चाहे शॉपिंग के माध्यम से हो, आप कोई भी चीज़ करते हो तो आप देख सकते हैं कि जब आपकी जो है, अगर आप शॉपिंग करते हो, मैंने जो है दस दिन पहले जो है है ना, एक प्रिंटिंग मशीन मंगवाया, अब उसके बाद भी जो है जो चीज़ें जो है उसका नोटिफिकेशन जो है आपको आ जाता है। चाहे आप इंटरनेट का कोई भी जो है सर्च करते हैं, उससे रिलेटेड चीज़ें जो हैं आपकी एक्टिविटी और आपके दिमाग के जो है नाइन्टी परसेंट चीज़ों को पढ़ने का काम करता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसी का जो है फ़ायदा तो बहुत सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हैं, इसके नुकसान भी है। फ़ायदा इस रूप में है कि कोई भी जो है गतिविधि कहीं भी प्लेटफॉर्म के माध्यम से करता है, इस प्लेटफॉर्म के इस है ना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से कोई भी गतिविधि अगर करता है उसको जल्दी जल्दी पकड़ा जा सकता है। फ़ायदे भी हैं और इसके नुकसान भी है। कोई भी तकनीक, कोई भी टेक्नोलॉजी आता है उसके फ़ायदे भी होते हैं, उसके नुकसान भी होते हैं। अब नुकसान यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, तो ये जो है डीप फेक जो है मामला जो है देखने को मिल रहा है। ये जो मामला तब सामने आया जब रश्मिका मंदाना का जो है वीडियो जो है वायरल हुआ है। अब ये मामला डीपफेक का जो है ये पुराना, बहुत पुराना है, ये दो हज़ार सोलह का मामला है। दो हज़ार सोलह में क्या हुआ था, एक रेडिट जो है यूजर था जिसने क्या किया था, जिसने जो है एक इजरायली अभिनेत्री का फोटो और किसी का शरीर का फोटो जो है लगा करके वायरल कर दिया था, वो भी अश्लील फोटो जो है वायरल कर दिया था, जिससे जो है यह पूरे मीडिया में जो है पूरी तरह से जो है फैल गई। इससे पता चलता है कि जो है आज का जो दौर जो चल रहा है सोशल मीडिया का, कोई भी चीज़ डालो आप जो है आसानी से वायरल कर सकते हैं, पूरी छूट है इसके लिए। अब जो है अब ये डीपफेक होता क्या है, अब डीपफेक जो है रियल वीडियो में किसी का चेहरा अगर लगा देंगे या फोटो में किसी का चेहरा लगा देंगे, उसको वायरल कर देंगे, ये कितना आसान है आज के समय सोशल मीडिया में वायरल करना। अब देखते हैं हम लोग इसकी पहचान कैसे कर सकते हैं। डीपफेक का एक फ़ोटो और एक ओरिजिनल फ़ोटो में बहुत ही माइनर डिफरेंस होता है दोस्तों। इसकी पहचान जो है बहुत ध्यान से किया जाता है। इसमें चेहरे का कलर और लाइटिंग को भी आप देख करके आप अनुमान लगा सकते हैं कि कौन डीपफेक का जो है फ़ोटो है और कौन जो है वीडियो जो है एक ओरिजिनल है। या फिर आप कह सकते हैं चेहरे का हाव भाव और आंखों की जो है मूवमेंट से भी आप पता कर सकते हैं। चेहरे का हाव भाव कुछ और कह रहा है और हाथों की मूवमेंट कुछ और कह रही है, आँख का मूवमेंट कुछ और है और जो है जो बॉडी जो है बॉडी जो है बॉडी मूवमेंट कुछ और कर रहा है, बॉडी स्टाइल कुछ और कर रहा है। इसके माध्यम से भी आप पता कर सकते हैं। लिपस्किंग के तरीके से भी आप पता कर सकते हैं। मतलब वीडियो में हाँ लिपस्किंग जो है मतलब कोई और भाषा का यूज हो रहा है और बॉडी स्टाइल किसी और तरीके से हो रहा है, इससे भी आप पता कर सकते हैं। ये तो पहचान के तरीके से है।
अब इसको रोकने के लिए जो है सोशल मीडिया और सरकार जो है क्या कर रही है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। इसको नियंत्रण करने के लिए जो है, जो फेसबुक है, यूट्यूब है, इनके द्वारा कहा गया है, इनको ऊपर से आदेश, सरकार के द्वारा आदेश दिया गया है कि कोई भी इस तरह के जो है फेक कंटेंट अगर आपके प्लेटफॉर्म पर आती है तो आप उसे जल्दी से जल्दी हटा देंगे, वो भी छत्तीस घंटे के अंदर आप हटा देंगे। अब इसमें जो है सरकार क्या कर रही है, तो आईपीसी की धारा के तहत उस पर मानहानि का केस दर्ज किया जाएगा। जो भी इस कंटेंट के माध्यम से जो है इसमें जो है भागीदार होगा उस पर मानहानि का है केस चलाया जाएगा। मानहानि क्या होता है? किसी की छवि खराब करना ही मानहानि कहलाता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों जो है ये डीप केक का मामला क्या है, ये जो है चर्चा में क्यों आया, ये जो रश्मिका मंदाना जो है, जो एक साउथ की जो है जानी मानी एक्ट्रेस है, इनके जो है चेहरे के साथ खिलवाड़ किया गया है, इसके तरह जो है ये मामला सामने आया। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।